हाई गैस तो अभी दली में तेंपरेचर अब घरम होई गया है नॉमल हो गया है तो यह मैंने एक टेंपरेरी सा पॉली हाउस बना रहा था अपने अडेनियम और केक्टाई के लिए तो अभी मैं इसको रिमॉव कर देता हूँ वह आप भी अगर जैसे चाहो तो अपना घर प एक नीचे लेयर पर एक वेल्डिंग करवा दी थी और एक उपर वाली लेयर पर तो काफी एडेनियम बच गया है मतलब चार-पंच कैजूलिटीज हैं भी बट अल्मोस अब सेफ हैं सो बहुत काम आया है और अब इसको अटाने का टाइम आ रहा है क्योंकि यह ज्यादा हो हो रहा है इनके लिए अब अब पानी इसमें बहुत जादा जल्दी ड्राई हो रहा है टेम्पेचर की विए से तो थांक यू